Hi everyone, welcome back in GurPushpOfficial। आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और happy Karwa Chauth to all of you. मुझे लग रहा है कि सबने व्रत रखा होगा। जिस जिसने व्रत रखा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। हाँ जी, मैंने भी व्रत रखा है। अभी मैंने सारी तैयारी कर ली है। नदर को सुला दिया है मैंने और दाल भिगो दी है मैंने। नाइट में दाल बनाने वाली हूँ। हमारे दाल बनती है और कौन सी दाल बनती है वो मैं आगे आपको दिखाती हूँ। अभी मैं जा रही हूँ अपना सूट रेडी करने और थोड़ी सी ज्वेलरी निकालने जो कि अभी मैं पहनूंगी। मैं रेडी होने वाली हूँ अभी, फिर मैंने कथा भी करनी है। तो उससे पहले तब तक आप लोग जाकर देख के आओ कि सरगी में मैंने सुबह क्या खाया है। तब तक मैं अपना सूट रेडी करती हूँ और फिर आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैं कौन सी ड्रेस पहनने वाली हूँ।
ये देखिए मेरी मेहंदी, मैंने एक नाइट पहले मेहंदी लगाई थी। एक्चुअली मैं हूँ लेफ्टी, कुछ लोगों को तो पता भी होगा। तो राइट हैंड पे मैंने लगा ली थी खुद ही और दूसरे हाथ पे पति देव ने लगा दी मेहंदी। तो ये देखो, और फिर सूखने के बाद मैंने इसको निकाल दिया था। फिर नदर को भी रात को फीड करना होता है। तो नेक्स्ट मॉर्निंग फिर मैंने ये कुछ खाया सरगी में। ये देखिए, ये मैंने आलू गोभी की सब्ज़ी बनाई थी, दो पराठे लिए हैं, एप्पल, जलेबी ली है थोड़ी सी, दही है और कोकोनट वाटर है। एप्पल को मैंने कट नहीं किया है क्योंकि ये कोकोनट जो है ना, इसका पानी निकलेगा अभी, और ये बड़े वाला कोकोनट है। वैसे मैं गिरी वाला कोकोनट लाती हूँ, उसमें से थोड़ा पानी निकलता है और थोड़ी सी गिरी जो होती है ना वो भी खाती हूँ। पर ये कोकोनट बहुत बड़ा था तो मुझे था कि इसमें से ज़्यादा पानी निकलेगा, इसलिए मैंने एप्पल को कट नहीं किया क्योंकि फिर बाद में खाया नहीं जाएगा मुझसे। अगर खाने का मन हुआ तो बाद में करूँगी कट, पर मुझसे खाया नहीं गया था। मैंने बस कोकोनट वाटर ही लिया था और पराठे खाए। दही भी मुझसे ज़्यादा नहीं खाया गया और थोड़ी सी जलेबी। सबसे पहले जब मैं व्रत स्टार्ट करती हूँ मैं जलेबी खाती हूँ और उसके बाद फिर मैंने कोकोनट वाटर पिया। इसे पीने से आपको दिन भर ज़्यादा प्यास नहीं लगती है। और हमारे बनती है ये उड़द की दाल जो है वो बनती है दिवाली पे या किसी भी फेस्टिवल वाले दिन, दशहरे पे, व्रत पे। तो यही मैं आज बनाने वाली हूँ। और कुछ करेले भी पड़े थे, ये मैंने नमक लगा के रख दिए हैं, देखूँगी अगर टाइम लगा तो बना दूँगी। तो ये वाला सूट है जो मैं पहनने वाली हूँ। ये देखिए, ये मैंने प्रेस करके रेडी करके रख लिया है और दुपट्टा भी इसका साइड पे पड़ा है, बाद में दिखाऊंगी। तो ये मैं रेडी करके पहनूँ होके अभी फिर पहनूंगी। तो अभी मैं करने वाली हूँ अपना मेकअप, क्योंकि कथा भी मैंने करनी है। तो अभी मैं झट से रेडी होने वाली हूँ। हेयर स्टाइल मैंने ऐसे सिंपल सा ही कर लिया है और अभी मॉइस्चराइज़र लगा के अभी मैं मेकअप स्टार्ट करने वाली हूँ।
तो मैंने ना अब ये एक कलर बार का न्यू प्राइमर लिया है, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये वाला बहुत ही अच्छा है प्राइमर, जेल फॉर्म में है ये। मैंने फ़र्स्ट टाइम ही ये वाला लिया है और बहुत ही अच्छा है। इससे ना जो मेकअप है बहुत ही स्मूथ लगता है। तो ये आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा प्राइमर है ये। तो मैं इसको लगाऊंगी अभी, बिल्कुल ही जेल फॉर्म में है ये, ईज़िली लग भी जाता है और उसके बाद जब आप मेकअप करते हो ना तो बहुत ही स्मूथ लगता है। तो चलिए, तो आज फिर कुछ बात करते हैं मेरे सब्सक्राइबर्स के बारे में। मुझे भी बताइए आप कुछ अपने बारे में कि कितने मैरिड लोग, कितने अनमैरिड लोग, कौन-कौन सी एज के लोग, कहाँ-कहाँ से मुझे फॉलो कर रहे हैं जिन्होंने मेरा सब्सक्राइब किया हुआ है चैनल। क्योंकि देखिए यूट्यूब में मैं अपनी लाइफ आपके साथ शेयर करती हूँ तो आप लोग मेरी एक फैमिली ही हो जो मुझे देखते हो और मेरे साथ साथ हम जैसे जैसे मैं मेरे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे हमारी फैमिली भी बढ़ती जाएगी। तो जो लोग अभी शुरू से मेरे साथ जुड़ रहे हैं तो मैं भी उनके बारे में कुछ जानना चाहती हूँ। तो आप अगर मेरे वीडियोस देखते हो तो उनके नीचे ज़रूर कमेंट किया करो, कुछ ना कुछ ज़रूर लिखा करो ताकि मुझे भी पता चले कि कहाँ कहाँ से मुझे लोग देख रहे हैं, क्या क्या वो मेरे बारे सोच रहे हैं। कुछ ना कुछ कमेंट आप ज़रूर किया करो। और मैरिड अनमैरिड से मुझे याद आया कि मैं आपको बताने वाली थी कि आ, हम ना छोटे होते जब बचपन में एट्थ नाइन्थ क्लास से हम लोग, हम लड़कियां जो होती थी स्कूल में, हमारे मोहल्ले की लड़कियां, हम सभी फास्ट रखती थी। तो आप लोग बताना कि अनमैरिड टाइम में भी कितने लोग हैं जो आज भी फास्ट रखते हैं। हम लोग भी अपनी मम्मी भाभी जो फास्ट रखती थी उनको देख के हम लोग भी उनके साथ फास्ट रख लेते थे ये करवा चौथ का। और रात को जब तारा निकलता था तो उसको अर्घ दे के फिर खाना खा लेते थे। तो अगर आप भी फास्ट रखते हो और आप अनमैरिड हो तो ज़रूर कमेंट करके बताना। तो देखेंगे कि आज की जनरेशन है जो अभी तो बहुत टाइम हो गया है कि आजकल के बच्चे कितना फॉलो करते हैं कि क्या करते हैं कि नहीं करते हैं फास्ट, क्या बिलीव करते हैं वो इसमें। हम लोग तो ऐसे ही मस्ती में रख लेते थे, ऐसा कुछ नहीं है। और कई बार गलती से किसी से कुछ खाया भी जाता था तो वो बता देता था, अरे गलती से मैंने पानी पी लिया या मैंने कुछ खा लिया किचन में जाके तो मेरा फास्ट टूट गया। और कुछ लोग जब कथा के बाद कुछ लोग ना दूध पी लेते थे, पी लेते हैं, लेडीज़ भी कुछ हैं जो कथा के बाद दूध पी लेती हैं और कुछ लोग नहीं पीते। मैंने स्टार्टिंग से ही कुछ नहीं पिया, कथा सुनने के बाद मैंने कुछ भी नहीं पिया है, मैं बिल्कुल ही निर्जल व्रत रखती हूँ। बाकी अपनी अपनी होती है, बोलते हैं कि जो लोग फर्स्ट टाइम में पी लेते हैं ऐसा कुछ नहीं होता है कि आप पी सकते हो, कथा सुनने के बाद आप दूध पी सकते हो, खा पी लेते हैं। हमारे उधर तो जो लेडीज़ थी वो पी लेती थी, अभी मुझे आजकल का तो पता नहीं है। तो आप भी बताना कि आप ऐसे कथा सुनने के बाद कुछ पीते हो कि नहीं पीते हो। और फिर उसके बाद तो फिर थोड़ा टाइम ही रहता है इवनिंग में, बस वही वेट होती है कि चांद निकल जाए। अगर मौसम साफ़ हो तो चांद जल्दी आ जाता है, कभी-कभी तो वो भी बहुत इंतज़ार करवाता है। तो अभी मेरा मेकअप तो बस होने वाला ही था। अभी नदर क्या है ना, नदर कर रहा है परेशान, बहुत टाइम हो गया है। मैंने पहले बाल भी सेट किए तो उसको अभी है कि मम्मा रेडी हो रही है, पता नहीं कहाँ पे जा रही है, अब मुझे गोद में उठा लो। वो थोड़ा सा ना इनसिक्योर फील करता है कि पता नहीं मम्मा कहाँ जाने वाली है। तो मैंने उसको अपने ब्रश वगैरह दे दिए, नीचे बैठा वो खेल रहा है उनके साथ। कुछ मैं मांग भी रही थी, वो दे नहीं रहा था। तो ऑलमोस्ट जितना भी मेकअप है ना, वैसे मैंने मतलब हाथ की हेल्प से फिंगर से ही किया है अपना। आई मेकअप भी मैंने फिंगर की हेल्प से किया है। बस ये ब्लश वगैरह लगा रही हूँ मैं ब्रश की हेल्प से। ये ब्रश मैंने ऊपर रखा हुआ था, बाकी जो ब्रश है मैंने उसको दे दिए थे खेलने के लिए। तो मैं, मुझे ये था कि मैं जल्दी से रेडी हो जाऊँ और फिर मैंने कथा भी करनी है और फिर मैंने रात की जो थाली तैयार भी करनी है, सारा खाना भी तैयार करना है। तो इसके पापा भी आ, आ जाएंगे आज, थोड़ा बोल रहे थे मैं जल्दी आ जाऊंगा, देखती हूँ कब तक आते हैं। वो बोल रहे थे नाइन ओ क्लॉक तक आ जाऊंगा। और आज तो मैंने अभी तक टीवी में न्यूज़ वगैरह कुछ नहीं सुना कि कुछ टाइम वगैरह भी नहीं सुना कि चांद कितने बजे निकलने वाला है। कुछ वो दे देते हैं ना टाइम का कि इस एरिया में कितने बजे निकलने वाला है। तो ना मेरी किसी से बात हुई, अभी मुझे कोई आइडिया नहीं है। तो मैं वो मैं यही कर रही थी कि मैं जल्दी से रेडी हो जाऊँ और पहले कथा कर लूँ, फिर उसके बाद मेरा आधा काम तो फिनिश हो ही जाएगा, बाकी फिर डिनर की तैयारी है, फिर वो हो जाएगी। तो अभी मैं करने वाली हूँ ये देखिए आई मेकअप, तो ये मैं कर रही हूँ। एक्चुअली मेरा सूट आपने देख ही लिया कौन से कलर का है, उसी कलर का ही मैं यहाँ पे शेडो लगा रही हूँ। तो अगर आपको ऐसी सिंपल मेकअप वाली कुछ लुक्स चाहिए होंगी, कुछ आपको ब्लॉग्स चाहिए होंगे तो मुझे ज़रूर बताना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी आगे कि गेट रेडी विद मी में कि कैसे मैं झटपट रेडी होती हूँ। बच्चे के साथ बहुत मुश्किल होता है और कभी कभार जब आप तैयार होते हो तो बहुत अच्छा लगता है। रेगुलर डेज़ में तो मैं इतना मेकअप नहीं करती, बस हल्की सी बिंदी लगा ली या मॉइस्चराइज़र लगा लिया। लिपस्टिक वगैरह भी मैं अभी जब से नज़र हुआ है मैं कम ही यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि बहुत बार उसको आ, उसके साथ कांटेक्ट होता है, कभी उसको किसी कर रहे या वो वो फिर बच्चा अभी तो हाथ लगाता रहता है ना आपके फेस पे। अभी मैंने जब भी तैयार होती हूँ तो वो मेरे लिप्स पे हाथ लगाता रहता है कि मम्मा ने क्या लगाया है लिप्स पे। या तो आप लगाते रहो फिर बच्चा यूज़ टू हो जाता है, अगर आप नहीं लगा रहे हो फिर जब आप कभी-कभी लगाते हो तो बच्चे को भी न्यू लगता है कि पता नहीं मम्मा ने क्या लगा लिया है फेस पे। तो ये चीज़ें मैंने, केमिकल होते हैं इनमें, तो इन चीज़ों को मैंने अवॉइड ही किया है। ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी मैंने कभी भी नेल पेंट नहीं लगाया है।
अभी हो गया नदर का पेशेंस ख़त्म, वो काफ़ी रोने लग गया, तो फिर मैंने उसको जल्दी से उठा लिया और फिर उसके बाद फिर मैं रेडी हुई उसको थोड़ा सा सेटल डाउन करके, और फिर मैंने ब्लॉग ज़्यादा कंटिन्यू नहीं किया। ये देखिए ये नाइट का ब्लॉग है, ये कुछ रील्स बनाई हैं, चाँद निकल आया था तो हम लोग पूजा कर रहे हैं अभी, तो उसके पापा ये रील्स बना रहे हैं। एक्चुअली मैंने बोला था कि ब्लॉग बनाना, तो वो <laughs> बस भूल जाते हैं, वो उन्होंने जल्दी से रील्स बना दी, तो मैंने बाद में देखा। तो चलो कोई बात नहीं, आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ, होप आपको अच्छी लगेंगी। तो अगर और भी आपने हमारी रील्स देखनी है तो मेरा अकाउंट है GurPushpOfficial, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, वहाँ पे मैंने बहुत सारी रील्स ऐड की हैं और करती भी रहती हूँ। ये है मेरा करवा चौथ का गिफ्ट, जो कि मुझे मॉर्निंग में सुबह ही मिल गया था। सरगी के बाद फिर मैं तो सोई नहीं, नींद ही नहीं आई मुझे, और जब ये उठे तब इन्होंने मॉर्निंग में ही मुझे ये दे दिया। इसके साथ भी मैंने कुछ रील्स ऐड किए हैं इंस्टाग्राम पे, आप वहाँ पे देख सकते हो। तो ये बिल्कुल ही कलर है जो मेरे सूट के साथ मैचिंग इन्होंने मंगवाया है। जैसे इनको पता था कि मैं ये वाला सूट पहनने वाली हूँ तो वैसे ही कलर इन्होंने मंगवाया है इस वॉच का। ये देखिए बहुत ही प्यारी है ये। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। बोट कंपनी की है ये और बहुत ही प्यारी है। वैसे तो मैंने उनको thank you बोल दिया है और एक बार फिर ब्लॉग में भी बोल देती हूँ थैंक यू सो मच पतिदेव इतने सुंदर गिफ्ट के लिए।
आज का दिन बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो गया। <laughs> सुबह से ही उठी हुई हूँ मैं पाँच बजे की, तो बहुत ज़्यादा थक गई हूँ अभी। बस अभी सोने को मन कर रहा है। टेन थर्टी हो गए हैं और डिनर हमने कर लिया है, तो अभी हम बस सोने की तैयारी में हैं। तो नदर भी थोड़ा सा हो जाता है, थोड़ा इमोशनल हो जाता है, वो थोड़ा इनसिक्योर हो जाता है। जब मैं रेडी होती हूँ उसको लग रहा है मम्मा पता नहीं कहाँ जा रही है, आज कुछ ज़्यादा ही रेडी हुई थी, तो उसको लग रहा था कि मम्मा पता नहीं कहाँ पे जा रही है, तो बार बार ना वो बोल रहा था कि मुझे गोद में उठा लो। तो उसके बाद फिर मैं ज़्यादा ब्लॉग कंटिन्यू नहीं किया। डिनर वगैरह मैंने तैयार कर लिया था, पूजा की सारी तैयारी कर ली थी। जैसे ही उसके पापा आए फिर हमने झट से पूजा की। चांद भी तभी आ गया था एट थर्टी पे, और फिर हम लोगों ने उसको सुलाया पहले, और उसके बाद फिर अभी हमने डिनर किया है, क्योंकि उसका टाइम हो गया है, वो nine o'clock around every night सो जाता है। तो उसके बाद फिर हमने डिनर किया। तो थोड़ी बहुत मैंने रील्स वगैरह हैं जो मेरा अकाउंट है GurPushp official इंस्टाग्राम पे, वहाँ पे ऐड की हैं, तो वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हो मेरे सूट की लुक कैसी आई है, कैसा मेकअप उसमें आ रहा है, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। और मुझे वहाँ पे फॉलो भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको ये मेरा ब्लॉग अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से मुझे वन के तक रीच करने के लिए हेल्प कीजिए। जल्दी आपको मिलती हूँ एक न्यू ब्लॉग के साथ। Till then bye bye, thank you so much for watching, keep spread positivity.